Good morning everyone. Current affairs through MCQ की सीरीज में 3 सितंबर पे पहुंच चुके हैं। I hope आप अपने current affairs को अपने आने वाले प्रीलिम्स के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर रहे होंगे। और इसी की एक सीरीज के अंदर हमने क्विक आपकी रिवीजन के लिए जो मैराथन सेशंस हैं वो स्टार्ट करें हैं। और आज आपको अराउंड 3 o'clock जो अगस्त के जितने भी current affairs के MCQs हैं जो the Hindu PIB में अपीयर हुए हैं उसकी रिवीजन के लिए जो वीडियो होगा वो अपलोड कर दिया जाएगा, जिसे आप देख सकते हैं। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, all India rank 577। और जल्दी से देख लेते हैं कि क्या क्या टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर ट्री के बारे में डिस्कस करेंगे, मेटबॉट को देखेंगे, कोविड-19 की फाइट में किसने हमें असिस्टेंस दी है उसको देखेंगे, कोविड-19 लॉकडाउन का इंपैक्ट किस किस एरियाज में आया है उसको भी हम डिस्कस करेंगे, दीनदयाल अंत्योदय योजना और नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जीडीपी ग्रोथ, रक्षित से लेकर telcos and EAS that is East Asia summit के बारे में हम डिस्कस करके रिवाइज करेंगे। चलिए अपने नए मेंबर्स को हम एक बार welcome कर लेते हैं। तो PSJ और निहारिका ने अभी ज्वाइन किया हमें, welcome to the new members. चलते हैं आज की मार्किंग स्कीम के ऊपर। तो यहाँ पे आपको बेसिकली अगर अपर टू ब्रैकेट्स में आप आते हैं तो आप सेफ जोन में आ जाते हैं और यहाँ पे 6 या 6 से ज़्यादा इसके लिए आपको स्कोर करना पड़ेगा। इसके लिए आपको जो रिवीजन करनी होगी विद इन 24 आवर्स में एक बार कर लीजिएगा, लेकिन लेस देन अगर 6 स्कोर आया आपका तो कोशिश करिएगा थोड़ी देर के बाद हाफ एन आवर या 1 आवर के बाद दोबारा से रिवाइज कर लीजिएगा और एक्सप्लेनेशन को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, चाहे तो नोट्स भी बना सकते हैं। आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर ट्री को लेके है। पूछा गया कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर ट्री जो है इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा कथन सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है DRDO has developed the world's largest solar tree, तो DRDO ने इसे डेवलप किया है। Second, there are total 35 solar PV panels in each tree with the capacity of 330 WP each. तो इसके अंदर 330 WP each capacity के 35 सोलर पैनल्स जो हैं प्रत्येक ट्री के अंदर लगाए गए हैं। हो सकता है it has the annual capacity to generate 12,000 to 14,000 units of clean and green power. तो 12,000 से 14,000 यूनिट जो है वो इसकी कैपेसिटी बताई जा रही है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, DRDO इसको नहीं लेके आया तो पहली स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है, because इसको लेके आया है CSIR की एक एजेंसी है CMERI, ठीक है। CMERI stands for Central Mechanical Engineering Research Institute, जो कि CSIR के अंदर आती है। तो इसने इस particular world largest solar tree को बनाया है जिसके अंदर 35 सोलर PV panels होंगे हर ट्री के अंदर और उसकी कैपेसिटी कितनी होगी, 330 what peak each, ध्यान रखिएगा। तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है। और एनुअल यहाँ पे जो कैपेसिटी की बात करी जा रही है कि कितनी यूनिट्स, कितनी ग्रीन पावर की यूनिट्स जो है वो जनरेट करी जाएगी इस ट्री के द्वारा, तो वो है 12,000 से 14,000 यूनिट्स जनरेट करी जाएगी। आंसर हमारा हो जाएगा डी, क्योंकि सेकंड थर्ड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। कॉस्ट की बात करें तो अराउंड 7.5 लाख जो है पर ट्री की कॉस्ट इसके अंदर रहने वाली है। और यहाँ पर काफ़ी सारी MSMEs को भी कहा गया है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को, कि वो अगर चाहें तो अपने बिजनेस मॉडल को इससे अलाइन कर सकते हैं ताकि वेरियस जो स्कीम्स होते हैं उसके बेनिफिट उसको मिल सके। बेसिकली कहा गया कि जो PM कुसुम स्कीम थी जो हमने ऑलमोस्ट 2-3 बार हमने MCQs के अंदर डिस्कस करी है, जिसका मतलब है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। इस स्कीम के अराउंड वो अपने वेरियस जो MSMEs हैं अपने बिजनेस मॉडल को अलाइन कर सकते हैं। फिलहाल आंसर हमारा डी है और CSIR CMERI Durgapur ने इसे बनाया है। Public engineering research and development institute Durgapur में है, वेस्ट बंगाल के अंदर। It is a constituent lab of CSIR, तो एक लैब है basically council of scientific and industrial research की, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is मेटबॉट। पूछा गया कि मेटबॉट किसने डेवलप किया। अभी मेटबॉट है क्या ये तो हम देखेंगे ही, बट पहले किसने इसे डेवलप किया? क्या ministry of electronics and information technology ने, इसरो ने किया है, DRDO या फिर इंडियन रेलवेज ने किया है? सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे मेटबॉट, यहाँ पे एक मेडिकल ट्रॉली है, इंडियन रेलवेज ने इसे डेवलप किया है। एक रिमोट कंट्रोल्ड ट्रॉली है जिसको मेटबॉट नाम दिया गया है, जो कि फूड और मेडिसिन देगा कोविड-19 पेशेंट्स को। Because होता क्या है, देखिए एक बार, अगर मान लीजिए एक वार्ड है, यहाँ पे कोविड-19 पेशेंट्स को रखा गया है, तो यहाँ पे हो सकते हैं जो नर्सेज हैं या फिर डॉक्टर्स हैं वो जाने से मना करें, या फिर ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है कि वहाँ पर जाने से कॉन्टेमिनेशन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उस सिचुएशन के अंदर बाकी हमारी जो ह्यूमन लाइफ्स हैं वहाँ पर कोविड ना फैले, उसके अंदर मेडबॉट का यूज़ किया जाएगा ताकि फूड और मेडिसिन को डिलीवर कराया जा सके और ह्यूमन कॉन्टैक्ट जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रिवेंट किया जा सके। Basically diesel rail engine factory of Indian railways का जो सेंट्रल हॉस्पिटल है वहां पर इसको स्टार्ट किया जाएगा। कोरोना क्राइसिस के टाइम पे जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज है, आप जानते हैं कि वो काफ़ी हद तक रुक गई थी। Indian railways has also provided various facilities, काफ़ी सारे कोचेस को भी जो मेडिकल यूनिट्स थी उसमें ट्रांसम्यूट कर दिया गया था और अभी ये एक और अच्छा इनिशिएटिव जो है इंडियन रेलवेज के द्वारा स्टार्ट किया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 3। Which of the following country has recently given assistance of 3500 crore to India to fight COVID-19? तो अभी रिसेंटली इंडिया को एक असिस्टेंस मिली है एक पर्टिकुलर नेशन से, ताकि कोविड-19 के लिए जो हमारे इनिशिएटिव्स हम उसको इंक्रीज कर सके। अराउंड 3500 करोड़ यहाँ पे असिस्टेंस जो है वो दी गई है ताकि इमरजेंसी रिस्पॉन्स जो है उसको भी हम एस्केलेट कर सकें। तो क्या ये यूनाइटेड स्टेट्स ने दी है, जापान ने, UAE ने या फिर कनाडा ने? सोचिए। चलिए, तो यहाँ पे हमारा आंसर है बी, जापान ने अभी एक कमिटमेंट दिया है एक ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस का, 3500 करोड़ की असिस्टेंस का। अब ना यहाँ पे ये जो चीज़ है प्रीलिम्स में पूछने के चांसेस, पूछा भी जा सकता है क्वेश्चन, कई बार ऐसे स्ट्रेट अवे क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन ऐड करने का रीजन था कि मेंस में देखिए अगर इंडो जापान रिलेशन के ऊपर क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे इस तरीके के जो पॉइंट्स हैं वो आपको लिखने पड़ेंगे, क्योंकि काफ़ी रीसेंट पॉइंट्स हैं। जब भी आप कोई भी बुक पढ़ते हैं current affairs की तो बहुत बार क्या होता है, अगर Indo Japan, Indo Bangladesh, Indo China, Indo Pakistan, जो भी रिलेशन जो है उसके बारे में बात करी जाती है तो काफ़ी पुरानी चीज़ों के बारे में भी बात करी जाती है, क्योंकि वो बुक्स जो होती हैं अपडेट नहीं होती हैं। तो यहाँ पे जब भी आप current affairs पढ़ते हैं अपने नोट्स को इस तरीके से अपडेट करिएगा कि जो न्यू पॉइंट्स होते हैं, जो रीसेंट पॉइंट्स होते हैं किसी भी दो कंट्री के बायलैटरल रिलेशंस के बीच में, तो वहां पर इन सब चीजों को आप मेंशन करें। तो B is the correct answer. ध्यान रखिएगा जापान जो है उसने कमिट किया है 3500 करोड़ की असिस्टेंस देने के लिए।
जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी, जिसको हम जीका कहते हैं, it's a government agency जो कि कोऑर्डिनेट करती है ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस, ताकि जो जापान की गवर्नमेंट असिस्टेंस देना चाहती है उसको पूरी तरीके से कोऑर्डिनेट किया जा सके। Programme loan aims to support India के जो एफर्ट हैं कोविड-19 को काउंटर करने के लिए, ये जो पूरा पेंडेमिक है इससे डील करने के लिए यहाँ पे हमें हेल्प कर रहा है जापान। इंडिया और जापान की अगर बात करी जाए, कुछ और मेंस के लिए मैं आपको चीज़ें बता दूं तो बायलैटरल डेवलपमेंट कॉपरेशन हमारा कब से चल रहा है? 1958 से। रीसेंट स्टेप जो है कंसोलिडेशन के वो काफ़ी करे गए हैं। स्ट्रेटेजिक एंड ग्लोबल पार्टनरशिप की बात जो है इंडिया और जापान के बीच में चलती रहती है। तो आप इस तरीके की जो टर्मिनोलॉजीज होती हैं कि हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशन कैसे हैं, ग्लोबल पार्टनरशिप में भी हमने एक दूसरे की जो रिलेशन है वहाँ पे स्ट्रेंथन करने की कोशिश करी है, तो वहाँ पे मेन्स का आंसर आपका अच्छा हो जाएगा। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following sector is not economically impacted by COVID-19 lockdown. तो यहाँ पे आपको पता है काफ़ी सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जहाँ पे हमें नेगेटिव ग्रोथ जो है वो देखने को मिली है, क्योंकि ऑब्वियसली जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ थी वो काफ़ी हद तक रुक गई थी, एक होल्ट आ गया था उसके अंदर एक लॉकडाउन की वजह से। तो इसी वजह से काफ़ी सारे एरियाज, रादर I will say कि 99% एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर आपको नेगेटिव ग्रोथ जो है वो देखने को मिली है, लेकिन एक ऐसा एक्सेप्शनल एरिया है जहाँ पर ये जो ग्रोथ है वो पॉजिटिव रही है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन थे, agriculture, financial services, electricity, mining. Mining negative गई है, इलेक्ट्रिसिटी नेगेटिव गई है, फाइनेंशियल सर्विसेज नेगेटिव गई है, मैन्युफैक्चरिंग की बात करें वो भी नेगेटिव गई है, ट्रेड, होटल्स, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन की बात करें वो भी नेगेटिव में गई है, public administration, defence, electricity, construction, ये सभी जो है नेगेटिव ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली है। अगर हम अप्रैल से जून, ये जो तिमाही था हमारा, इसकी बात करते हैं। लेकिन एग्रीकल्चर एक ऐसा सेक्टर है जहां पर अभी रिसेंट जो रिजल्ट आए हैं उसके अंदर पॉजिटिव ग्रोथ जो है वो हमें देखने को मिली है। रिसेंटली अगर आपने देखा हो तो Reserve Bank of India RBI ने भी अनाउंस किया है कि काफ़ी सारे स्टेप्स हमें लेने पड़ेंगे, जैसे कि रेपो ऑपरेशन जो है 1 लाख करोड़ का मिड सितंबर में किया जाएगा, ताकि जो एक प्रेशर जो है इकोनॉमी के ऊपर से उसे वेंट आउट किया जा सके और लिक्विडिटी जो है वो मेंटेन करी जा सके। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे हमारा आंसर ए था। एक बार देख लीजिए, तो एग्रीकल्चर की जो ग्रोथ है वो 3.4% रही है और ऐसा कहा जाता है कि जो मानसून है वो इस बार का अच्छा रहा है, इसी वजह से जो एग्रीकल्चर के जो रिजल्ट है अप्रैल से जून का, जो इस क्वार्टर के रिजल्ट हैं वो पॉजिटिव रहे हैं। बाकी जो एरियाज हम देख सकते हैं नेगेटिव और कंस्ट्रक्शन तो सबसे ज़्यादा इंपैक्ट हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 5। यहाँ पे दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल लाइवलीहुड मिशन के बारे में बात करी गई है। तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। पहली कहती है it was launched by Ministry of Rural Development Government of India in 2011। तो दो यहाँ पे फैक्ट्स हैं, एक तो क्या MORD ने इसे लॉन्च किया और क्या 2011 में किया है, देखेंगे। NRLM that is National Rural Livelihood Mission set out with an agenda to cover 7 crore rural poor household. तो इसके अंदर 7 करोड़ रूरल पुअर हाउस होल्ड्स को कवर करने की बात करी गई है। Maybe the mission aims at creating efficient and effective institution platforms for the rural poor. तो यहाँ पे इस मिशन के अंदर काम किया जाता है रूरल पुअर के लिए, और वो भी क्या किया जाता है इसके अंदर, यहाँ पे फोकस रहता है कि efficient and effective institutional platform create करे जा सके। ये भी हो सकता है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं पूरे के पूरे प्रोग्राम को।
चलिए देखिए क्वेश्चन दीनदयाल अंत्योदय योजना पे इसलिए बनाया गया क्योंकि यहाँ पे जो national rural livelihood mission Deendayal Antyodaya Yojana है इसका एक रिव्यू किया गया और उस रिव्यू के दौरान ये पाया गया कि जो एनपीए है वो सेल्फ हेल्प ग्रुप को जो लोन्स दिए गए थे, सेल्फ हेल्प ग्रुप से कंसर्निंग जो एनपीएस हैं वो काफ़ी राइज हुए हैं। तो यहाँ पर रूरल मिनिस्ट्री जो है, union minister for rural development जो है, उन्होंने कहा कि देखिए काफ़ी सारे जो स्टेट्स हैं उनको इवन डिस्ट्रिक्ट वाइज भी एक रिपोर्ट तैयार करनी पड़ेगी और करेक्टिव मेजर्स जो हैं वो लेने पड़ेंगे क्योंकि ये जो एनपीए है ये काफ़ी इंक्रीज हो गया। तो state wise, district wise NPA calculate करना पड़ेगा डिफरेंट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का और फिर करेक्टिव मेजर लेने पड़ेंगे ताकि ये जो ड्यूज़ हैं इसको सेटल किया जा सके। तो यहाँ पे इसी वजह से अंत्योदय योजना के ऊपर क्वेश्चन बना था। MORD ने 2011 में इसको लॉन्च किया था, उसके अंदर ही आती है। नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंदर 7 करोड़ रूरल पुअर हाउस होल्ड्स को कवर किया गया है और साथ में ही नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंदर जो बेसिकली पर्पस रहता है वो ऐसे प्लेटफॉर्म्स, ऐसे इंस्टीट्यूशन प्लेटफॉर्म्स बनाना रहता है ताकि जो रूरल पुअर है वो एफिशिएंटली और इफेक्टिवली काम कर सके और इस तरीके के इंस्टीट्यूशंस बनाए जाएं जो अपनी अप्रोच के अंदर एफिशिएंट और इफेक्टिव हो। तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट्स ठीक होने की वजह से आंसर हमारा हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो स्पेक्ट्रम मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की जो MCQ की सीरीज है ये अवेलेबल है, जो कि प्रीलिम्स 2020 इवन 2021 में भी आपकी हेल्प कर सकती है, जिस भी आप एग्जाम के लिए, जिस भी प्रीलिम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, because इसमें पूरी बुक जो है उसको, जो स्पेक्ट्रम मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की पूरी बुक है उसको MCQ के थ्रू कवर किया जाएगा। सेम जो है लक्ष्मीकांत की बुक को भी MCQ के थ्रू कवर करा जा रहा है, उसका भी जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसे आप चेकआउट कर सकते हैं। प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटे उसकी वजह से मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री और लक्ष्मीकांत पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी के अंदर आपका कोई भी MCQ miss ना हो, आप सारे के सारे MCQs जो हैं वो करेक्ट मार्क करके आए, इसी वजह से ये सीरीज बनाई गई है, जिसको आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 6। Question number 6 जो है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात करता है। काफी इजी क्वेश्चन है, लेकिन क्योंकि इकोनॉमिक सेक्शन जो है वो काफी सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि थोड़ा सा टिपिकल है, तो इसी वजह से जो कोशिश करी जाती है कुछ इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन डाले जाएं ताकि एग्जाम में इकोनॉमिक सेक्शन के अंदर आपके क्वेश्चन गलत ना हो। तो यहाँ पे NPA की बात करी जा रही है। NPA is a loan, NPA जो होता है एक लोन होता है या एडवांस होता है for which the principal और interest payment remained overdue for a period of dash days. तो कितने दिन तक आप प्रिंसिपल और उसके इंटरेस्ट की पेमेंट ना करें कि हम उस पर्टिकुलर लोन को या फिर उस एडवांस को हम NPA घोषित कर देंगे। क्या 30 दिन पेमेंट नहीं करने पे ऐसा किया जाता है, 60 दिन, 90 दिन, 100 दिन? सोचिए। चलिए देखिए, रिसेंटली एक न्यूज आई है जिसके अंदर बताया गया कि 2.37% that is 2168 crore, 2168 crore जो अमाउंट है टोटल आउटस्टैंडिंग बैंक लोन्स वो NPA में टर्न हुआ है। और यहाँ पे अगेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के कंसर्निंग ये बात करी जा रही है, जहाँ पे 2168 करोड़ का जो पैसा है उसे NPA में ट्रांसमिट किया गया है। तो यहाँ पे जब 90 दिन तक पेमेंट नहीं करी जाती है, मान लीजिए कि आपने किसी बैंक के 100 रुपए देने हैं और उस पर 10 रुपए इंटरेस्ट है, तो अगर आप यहाँ पर 90 दिन तक पेमेंट नहीं करते हैं तो उस अमाउंट को क्या मान लिया जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट मान लिया जाता है। अब हम NPA का percentage wise self help group का 2020 का डेटा देखते हैं कि कहाँ पर एनपीएस सेल्फ हेल्प ग्रुप के कंसर्निंग सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा इसका आप इंपैक्ट देख सकते हैं। फिर उत्तर प्रदेश का नंबर है, पंजाब में भी एनपीएस ज़्यादा है अगर आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की बात करते हैं, हरियाणा के अंदर भी, मणिपुर, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, इस तरीके से आप वेरियस स्टेट्स देख सकते हैं। Arunachal Pradesh is very important क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट है। और अगर देखा जाए तो रिसेंटली क्या हुआ है, बेसिकली लास्ट 10 इयर्स की बात करें तो जो परसेंटेज ऑफ एनपीए है वो इंक्रीज हुआ है सेल्फ हेल्प ग्रुप के कंसर्निंग। अगर देखें तो 2008 में अगर एनपीए 2.90% हुआ करता था, वो अभी बढ़कर 2018 के अंदर 6.12% हो गए। तो काफ़ी यहाँ पे इंक्रीज जो है वो देखने को मिला, ऑलमोस्ट डबल कह सकते हैं, डबल से थोड़ा ज़्यादा ही है जो एनपीए है उसका अमाउंट हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि जीडीपी ग्रोथ को लेकर अगेन इकोनॉमी का क्वेश्चन है। Which of the following statement is or are incorrect about GDP growth. तो जीडीपी ग्रोथ को लेकर कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है वो आपको बतानी है। पहली स्टेटमेंट कहती है China after posting a contraction in the January March quarter. तो जनवरी से मार्च के अगर क्वार्टर की बात करें तो चाइना ने कॉन्ट्रैक्शन देखा था यहाँ पर, हैज फर्दर शोन कॉन्ट्रैक्शन। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वार्टर के नतीजे आए वहां पर भी जो है कॉन्ट्रैक्शन चाइना की इकोनॉमी के अंदर देखा गया हो सकता है। Second, the recession deepen in the manufacturing sector. अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर रिसेशन जो है वो डीपन हुआ है। Trade, hotels, transportation and communication sector posted the second highest contraction. तो सेकंड हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्शन जो है वो ट्रेड, होटल्स, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर देखा गया। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए देखिए चाइना की बात करें तो चाइना के लिए एक अच्छी खबर कह सकते हैं हम, जनवरी से मार्च तक का जो कॉन्ट्रैक्शन था उसके बाद अभी रिकवरी जो है वो चाइना में देखी गई है। तो अगर आपको मैं ये एक स्लाइड दिखाऊं, जैसे हमारे केस में क्या था, सारे सेक्टर्स जो थे नेगेटिव में थे, एक एग्रीकल्चर ही पॉजिटिव में था, उसी तरीके से यहाँ पे वेरियस कंट्रीज जो है वो नेगेटिव में है और चाइना यहाँ पे पॉजिटिव में अपनी जो इकॉनमी है उसको एंजॉय कर रहा है। तो यहाँ पे जो पहली स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट हो जाती है। क्या रिसेशन जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में देखा जा रहा है? बिल्कुल देखा जा रहा है। और मैंने आपको पीछे भी बताया था कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में हाईएस्ट जो नेगेटिविटी थी वो देखी गई थी और उसके बाद जो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन देखा गया वो ट्रेड, होटल्स, ट्रांसपोर्टेशन में देखा गया। तो यहाँ पे सेकंड थर्ड स्टेटमेंट ठीक है, लेकिन हमारा आंसर डी नहीं होगा क्योंकि मैंने आपको कहा है कि क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, इनकरेक्ट पूछा है और इनकरेक्ट सिर्फ हमारी पहली स्टेटमेंट है। तो ये डेटा जो रिलीज्ड है ये नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा किया गया है, जिसमें कहा गया है शोड जीडीपी इन अप्रैल से जून क्वार्टर की जो है 2020-21 की ये स्लम्प हुई है अराउंड 23.9% कंपेयर्ड विद अगर हम प्रीवियस क्वार्टर की बात करें। देखिए कोरोना का टाइम है तो ये जो रिजल्ट्स थे ये एक्सपेक्टेड थे, लेकिन जैसे जैसे अब हमारी इकोनॉमी जो है वो रिकवर करेगी, क्योंकि लॉकडाउन जो है अभी ओपन हो रहा है धीरे धीरे, जैसे जैसे हमारा जो इकोनॉमी है वो ओपन होती है तो इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो भी अब रिकवरी स्टेज पे चली जाएगी और अपकमिंग क्वार्टर के अंदर आपको जो रिजल्ट्स होंगे वो अच्छे देखने को मिलेंगे। And then quarter by quarter जो है ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो हमारी इकोनॉमी है वो लाइन पर आ जाएगी। चलिए ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि रक्षक के बारे में पूछा गया, which of the following has developed Rakshak. Rakshak को किसने डेवलप किया है, ये है क्या, ये तो देखेंगे, बट पहले क्या डीआरडीओ ने किया है, आईआईटी इंदौर ने, इंडियन रेलवेज ने, आईआईटी दिल्ली ने। सोचिए क्या आंसर होगा।
चलिए, तो यहाँ पे वंस अगेन इंडियन रेलवेज ने एक रोबोट जो है उसको यहाँ पे निजात किया है। Railways designed health assistant robot, जिसको रक्षक कहा गया। आप कह सकते हैं कि एक तरीके का मीडिएटर है। मीडिएटर किस तरीके से, बेसिकली ये पेशेंट और डॉक्टर के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसको एस्टैब्लिश करता है। किस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो this is the robot जो कि मेडिकल एड है बेसिकली प्रोवाइड करने के लिए, और हेल्थ पैरामीटर्स जो है, टेम्परेचर चेक करना, पल्स, ऑक्सीजन परसेंटेज, ये सब चीज़ें जो हैं ये करने में केपेबल है। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका इंफ्रारेड टेम्परेचर मेजर करने का जो डिवाइस है वो भी इसके पास है। It can also provide medicine, यहाँ पे मेडिसिन जो है वो भी रख के दी जा सकती हैं, फूड भी रख के दिया जा सकता है, और टू वे वीडियो कम्युनिकेशन जो है वो भी इसमें इसके थ्रू करी जा सकती है डॉक्टर और पेशेंट्स के बीच में। It can move in all direction, तो 360 डिग्री ये मूव कर सकता है, ये भी अच्छी बात है इसकी। और अगर इसकी बैटरी फुल चार्ज कर दी जाती है तो रक्षक रोबोट जो है ये कॉन्टिन्यूसली 6 घंटे तक जो है काम कर सकता है और 10 kg तक का वेट उठा सकता है, जिसमें दवाइयाँ भी हो सकती हैं, फूड भी हो सकता है, और वाईफाई बेस्ड है बेसिकली ये, तो मोबाइल डेटा पे भी इसे चलाया जा सकता है। तो काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी जो है वो यहाँ पर यूज़ करी गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is concerning telcos. Telecom companies को लेकर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट टेलकोस को लेकर ठीक है। दो स्टेटमेंट दे रखी है। पहली कहती है telcos are run on a fixed licence fee model. तो जो टेलकोज होती हैं, टेलीकॉम कंपनीज जो होती हैं, वो फिक्स्ड लाइसेंस फी मॉडल के ऊपर चलती हैं। The telecom sector was liberalise under the national telecom policy 1994। तो इसको लिबरलाइज किया गया था 1994 के अंदर। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, पहली बात तो टेलकोस जो है वो फिक्स्ड लाइसेंस फी मॉडल पे काम नहीं करती है, ध्यान रखिएगा। ये मॉडल पहले ही चेंज किया जा चुका है। पहले फिक्स्ड लाइसेंस फी मॉडल हुआ करता था, लेकिन 1999 में इसे चेंज करके रेवेन्यू शेयरिंग फी मॉडल जो था उसको स्टार्ट कर दिया गया, जिसके हिसाब से जितना ये कंपनीज रेवेन्यू अर्न करती है उसके बेसिस पे यहाँ पे शेयरिंग जो है वो करी जाती है। सुप्रीम कोर्ट का भी रिसेंटली ऑर्डर था जिसमें टेलीकॉम कंपनीज को कहा गया कि अब उन्हें 10 ईयर्स का टाइम, 10 साल का टाइम दिया जाता है ताकि वो AGR, that is adjusted gross revenue, जो उनका ड्यू है, जो उनको गवर्नमेंट को पे करना है, उसको वो पे कर पाए। तो इसके लिए 10 साल का जो टाइम है वो दिया गया है। AGR basically होता है कि AGR जो है एक फी शेयरिंग मैकेनिज्म है गवर्नमेंट और टेलीकॉम कंपनीज के बीच में, और इसके अंदर एक परसेंटेज ऑफ फीस जो उनके रेवेन्यू का होता है वो उनको गवर्नमेंट को रिटर्न करना होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, क्योंकि नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी जो थी वो 1994 में आई थी और यहाँ पे फिक्स्ड लाइसेंस फी मॉडल पहले यूज किया जाता, अब यूज नहीं किया जाता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो है EASEMM की बात करता है, East Asia Summit Economic Ministers Meeting. इसके बारे में पूछा गया है कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। पहली कहती है India is a part of EASEMM, India इसका एक पार्ट है। EAS was establish in 2005, इसे 2005 में एस्टैब्लिश किया गया था और इसका जो कॉन्सेप्ट था ईस्ट एशिया ग्रुपिंग का 1991 में दिया गया था by finance minister Manmohan Singh. सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, अभी रिसेंटली इसकी एक वर्चुअल मीटिंग जो है ईस्ट एशिया समिट की करी गई है और इसके अंदर बेसिकली ये कहा गया कि हमें अपने रीजनल सप्लाई चेन्स जो हैं इसको स्ट्रेंथन करना चाहिए कोविड-19 पेंडेमिक के टाइम पे। Concept of East Asia grouping की बात करिए तो यस, ये 1991 में आया था, but it was conceptualised by Malaysian prime minister जिनका नाम था महाथीर बिन मोहम्मद। ठीक है, तो तीसरी स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट हो जाती है। एस्टैब्लिश इसे कब किया गया था? 2005 में, बिल्कुल ठीक है, और इंडिया भी इसमें पार्टिसिपेट करता है। आंसर हमारा हो जाएगा बी। देख लीजिए कंट्रीज कौन कौन सी है। बेसिकली इसके अंदर आसियान की जो 10 कंट्रीज होती हैं वो तो होती ही हैं, जिसके नाम आपको पता है, ब्रुनेई से लेके Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. इसके अलावा 8 कंट्रीज और होती हैं EAS east Asia summit के अंदर, जिसमें होते हैं। अब इसमें 8 कंट्रीज को याद रखने का तरीका देखिए, आसियान को याद रखने का तरीका हम काफ़ी बार शेयर कर चुके हैं, कमेंट सेक्शन के अंदर भी काफ़ी स्टूडेंट्स ने बताया। प्लस इस 8 कंट्रीज को याद रखना है तो देखिए यहाँ से इंडिया चाइना होती है, 2 कंट्रीज यहाँ से, ऊपर से जो बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं रशिया और ये आपको पता ही है USA, Alaska region, Russia US ये भी 2 कंट्रीज हो गई। Then यहाँ पर जापान, साउथ कोरिया ये 2 कंट्रीज हो गई, नीचे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड ये जो 2 कंट्रीज हो गई। तो फिजिकल लोकेशन के बेसिस पे जो 8 कंट्रीज हैं उसके नाम आप याद रख सकते हैं। चलते हैं हम क्विक रिवीजन की तरफ, 2 मिनट में हम इसे रिवाइज करेंगे, फिर क्वेश्चन ऑफ the day के बारे में देखेंगे और विनर ऑफ the day कौन है उनको भी देखेंगे। तो शुरुआत हमने करी थी वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर ट्री से। कौन लेके आया इसे? मैंने बताया था आपको, SMERI central mechanical engineering research institute. 35 solar PV panels इसके अंदर होंगे। कैपेसिटी 12,000 से लेके 14,000 तक की यूनिट्स की इसके अंदर रहेगी। CSIR की लैब है। मेटबोर्ड इंडियन रेलवेज लेके आया है, कुछ इस तरीके से दिखता है। दवाइयाँ, फूड पहुँचाना हो, ये सारे काम मेटबोर्ड के द्वारा किए जा सकते हैं। फिर हमने देखा था कौन सी कंट्री हमें हेल्प करेगी, 3500 करोड़ की यहाँ पे असिस्टेंस देने की बात करी जा रही है, तो जापान इसका आंसर था, ध्यान रखिएगा। अगर मेंस में भी क्वेश्चन आता है तो इस फैक्ट को लिखा जाना चाहिए। Then हमने देखा था कोविड-19 लॉकडाउन में कौन सा ऐसा सेक्टर है जो कि फिर भी पॉजिटिव ग्रोथ दे रहा है, तो अच्छे मानसून की वजह से एग्रीकल्चर जो है वो पॉजिटिव ग्रोथ हमें दे रहा है। इसके बाद हमने डिस्कस किया था नेशनल लाइवलीहुड मिशन के बारे में, MORD का प्रोजेक्ट है, 2011 में आया था। 7 करोड़ रूरल पुअर हाउस होल्ड्स को इसमें लिया जाता है और साथ में ही mission aims at creating efficient and effective institutional platforms. Next हमने देखा था क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 बात कर रहा था NPA के बारे में। 90 दिन तक पैसा नहीं देते हैं तो NPA घोषित कर दिया जाता है और सेल्फ हेल्प ग्रुप की बात हो रही थी तो अरुणाचल प्रदेश का नाम इसमें सबसे आगे है। फिर हमने देखा था GDP growth के बारे में, चाइना जो है वो तो पॉजिटिव लाइन पे आ गया, अब हो सकता है धीरे धीरे बाकी की कंट्रीज भी पॉजिटिव ग्रोथ शो करना शुरू करें नेक्स्ट क्वार्टर से। रिसेशन की वजह से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो, ट्रेड, होटल्स, ट्रांसपोर्टेशन हो, इनका जो कॉन्ट्रैक्शन है वो हमें देखने को मिला है। इसके बाद रक्षक देखा था, इंडियन रेलवेज लेके आया। अगेन यहाँ पे पेशेंट और डॉक्टर्स के बीच में एक मीडिएटर का काम करेगा। यहाँ पे इसके थ्रू जो आपका टेम्परेचर है वो चेक किया जा सकता है, मेडिसिन दी जा सकती है, फूड दिया जा सकता है और यहाँ पे 6 घंटे की जो बैटरी है इसकी काम करती है। फिर हमने देखा था टेलकोस के बारे में, यहाँ पे रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल को यूज़ किया जाता है और नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी 1994 में ही आ गई थी, ध्यान रखिएगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन में हमने देखा था ईस्ट एशिया समिट के बारे में, तो यहाँ पे इंडिया भी इसमें पार्टिसिपेट करता है। 2005 में स्टैब्लिश किया गया था, 1991 में फर्स्ट प्रमोट किया गया था by Malaysian prime minister Mahathir bin Mohamad. ध्यान रखिएगा 8 कंट्रीज के नाम याद कैसे रखने हैं, आसियान प्लस 8 वो भी मैंने आपको बता दिया था। On the basis of location ऊपर थे Russia, US, India, China, Japan, South Korea, Australia, New Zealand. 10 questions complete होते हैं। कमेंट सेक्शन में मार्क्स जरूर लिखिएगा आपने जितना भी आपने स्कोर किया हो। और काफकास 2020 एक लाइन में मुझे बताइएगा क्या है। लास्ट टाइम जो क्वेश्चन पूछा था उसका करेक्ट आंसर ओशन परिहार ने किया है। आप हमें netmockprep@gmail.com पे मेल करके बता दीजिएगा ओशन की आपको जो PDF चाहिए वो हिंदी में चाहिए या इंग्लिश में चाहिए। अगर अपर 2 ब्रैकेट्स में आपने स्कोर किया है then you are in the safe zone, आप सेफ जोन में हैं और यहाँ पे आपको 24 आवर्स के अंदर एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। लेकिन लेस देन 6 अगर आपने स्कोर किया तो आफ्टर 1 our जो है इसे दोबारा से रिवाइज कर लीजिएगा और एक्सप्लेनेशन को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। इस लेक्चर की जो PDF है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और साथ में ही कोई भी आपका डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं टेलीग्राम पे मुझसे मैसेज करके। इसके अलावा you can subscribe this channel, bell icon को प्रेस कर दीजिएगा ताकि बाकी सब्जेक्ट्स के जो MCQs होते हैं वो भी आपको मिलते रहें। Thanks for watching, have a nice day.